रुआ देख रहलबानी बिहार के डिश्टो क्रांति के जनक न्यूज बिहार के यूटुब चैनल भारत लाइब टीवी बिहार में राजनितिक पूरी तरह से सुरू हो चुकी है अब आपको बता दें कि जहां एक तरफ तेजश्वी और नितीस खेमे में जम कर एक दूसरे पर वार पतिवाद और हमले के दौर जारी था वहीं भारतिय जन्तापाटी ने भी अब पूरी तरह से अपना पत्ता खोल दिया है प्रदेश अध्यक्ष संजय जैसवाल ने हमला करते हुए कई सारी बाते कहीं हैं और उनका समर्थन भारतिय जन्तापाटी के कई नेताओं ने किया है नागरी संसोधन बील पर अफवा फैला कर बवाल दंगा और हंगामा करना चाहते हैं इसी बात के साथ संजय जैसवाल ने तेजश्वी खेमा पर हमला किया है जैसवाल ने नसीहत देते हुए अपने अतीत में जहाकने और अपनी कारगुजारियों का एसमरन करने की बात कही है नागिक संसोधन बील पर अपने कारेकरताओं को संबोधित करने दर्भंगा के टाउन होल पहुचे थे वहीं उन्होंने बहुत सारी बाते कही उन्होंने कहा कि कुछ महीने बाद चुनाव है और चुनाव के इस सीजन में फायदे के लिए यह सब सुनियोजित तरीके से जूट मुट का प्रपंच रच रहे है भाजपा के प्रदेश संजेज इसवाल ने कहा कि बरसात में जैसे बरसाती मेढग निकल कर टर टर करते हैं और बरसात खत्म होते ही चूप हो जाते हैं वैसे ही बिहार में कुछ नेता है जो चुनावी मौसम में टर टर आते हैं नागरिक संसोधन बील पर विपक्ष को लेकर यहां की जनता को भड़काया जा रहा है करेकरताओं को संबोधित करते हुँ उन्होंने कहा कि भारत देश हम सभी का है लेकिन घुस पैठियों का कभी नहीं होगा इतना ही नहीं उन्होंने सिधे तोर पे कहा कि यह देश जित हाथ लेते हुँ उन्होंने कहा कि यह लोग रोहिंगिया मुसल्मानों के लिए पैर भी करते हैं और हाय तो वह मचादे हैं लेकिन बंगलादेश से जब हिंदू आता है तो भारत बंद और बिहार बंद बुलाते हैं यह कितने सर्म की बात है इतना ही नहीं दर्भंगा में उनके सास मंज साजा कर रहे हैं गोपाल जी ठाकुर ने कहा कि आज नागरिक संसोधन अधिनियम पर कॉंग्रेस सहीत संपूर्ण विपक्ष जिस प्रकार से देश में कुछ हिस्से में अलफसंख्यक संधाय के लोगों को गुमराह कर रहा है हिंसा करवा रहा है और इस तरह से हंगामा बरपा है यह दूर भागयपूर्ण है इसकी जितनी निंदा की जा वो कम है उन्होंने सिधे तोर पे कहा कि हमेशा से हिंदू और मुसल्मान के भय उत्पन कर अपने स्वार्थी राजनीत को पूरा करती रही है बीपक्ष और खास करके कॉंग्रेस भाजपा के नगर विधायक संजय सारवगीर ने कहा कि राष्टपिता महात्मा गांधी 26 सितंबर 1947 को ये बात कही थी कि पाकिस्तान में रहने माले हिंदू और सिख हर नजरिये से भारतिये आ सकते हैं अगर वे वहाँ निमास नहीं करना चाहते हैं तो उस इस्थिति में उन्हें नौक जिवेश मिस्रे ने कहा कि इस अधिनियम से देश के मुसल्मान भाईयों को डराने की जरूरत नहीं है और नहीं किसी को गुमरा होने की जरूरत है आज जो पिपक्ष इस तरह से धर्म निर्पेक्षित बातों को और सवालों को उठा रहा है जो हंगामा परपा है वो तुर जूट मुट का प्रपंच रचकर एक खास बर्ग को अंदोलित करवा रहा है और उन्हें डराध हमका रहा है तत्यों को सामने रखने के लिए हर तरह से प्रयास किया जा रहा है हम इस तरह के किसी भी बिरोत प्रदसन का साथ नहीं दे सकते बिहार और बिहार के लोगों को हर तरह से साथ राना सुरक्षा देना भारती जनता पार्टी के करतब है और भारती जनता पार्टी इसे करेगी विपक्ष जूट मूट का परपंच रचना बंद कर दे क्योंकि उसे पता चल गया है कि जिस तरह से लोग सभा में वो सुनने पर आउट हो गए हैं उसी तरह से बिधान सभा में भी बिहार से उनका सफाया इस बार हो जाना है इन सब बातों के बाद अब देखना होगा कि विपक्ष इसका जवाब कैसे देता है हलाकि विपक्ष ने अपनी तयारियां जबरदस्त कर रखी हैं कल भी आपने देखा होगा कि बिहार बंद का कॉल किया गया था आज भी कई तरह के कारेकरम बिरोज में किये जाने हैं और ए रहा है जुड़े ने भारत लाइब के साथ खबरों का सिलसिला लगातार जारी है यदि आपने हमारा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और बेल आइकों जरूर दबा दें जिससे कि सभी खबरें आपको सबसे पहले मिल जाएंगी नमस्कार बढ़ाएं अपना कदम सक्सेस की ओर शिखर करियर इंस्टिटूट के साथ शिखर प्रतिभाप प्रोजसाहन परीक्षाद 2019 शिखर करियर इंस्टिटूट पूर्वी भारत में एक मात्र कोचिंग संस्थान जो एक्स्क्लूजिबली है मेडिकल एंट्रेंस एक्जाम के लिए करियर इंस्टिबली है